हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। रात भर जगा दिया आपने, है ना? तो देखिए, हम पत्र लेखन की विधि लेके आए हैं। पत्र को लिखने के लिए दो प्रकार होते हैं, एक औपचारिक प्रकार, एक अनौपचारिक प्रकार। इसको हम विस्तृत रूप से यानी कम्प्लीटली देखते हैं। औपचारिक फॉर्मल लेटर, अनौपचारिक इनफॉर्मल लेटर। औपचारिक वो फॉर्मल लेटर जो सरकारी व्यावसायिक कार्यों से संबंध रखने वाले पत्र अनौपचारिक पत्रों के अंतर्गत आते हैं, है ना? जैसे इसमें प्रार्थना पत्र आ जाएगा आपका, रिक्वेस्ट वाला निमंत्रण आ जाएगा, सरकारी पत्र आ जाएगा, गैर सरकारी पत्र आ जाएगा, व्यावसायिक पत्र आ जाएगा, किसी अधिकारी को लिखते हो तो वो पत्र आ जाएगा, नौकरी के लिए आवेदन देते हो तो वो पत्र आ जाएगा, संपादक के नाम, न्यूज़पेपर के एडिटर के नाम लिखते हो। औपचारिक पत्र का फॉर्मेट, प्रारूप देखिए, सबसे ऊपर आपका पता आएगा, उसके बाद दिनांक, जैसे हम इंग्लिश में लिखते थे, है ना। उसके बाद सेवा में, सेवा में जो भी है, प्रधानाचार्य हैं, कलेक्टर महोदय हैं, जो भी हैं उनको लिखोगे, उनका पता लिखोगे। उसके बाद विषय लिखोगे, विषय क्या है, जैसे छुट्टी छुट्टी लेने हेतु, छुट्टी में संबंध लेने हेतु, शिकायत करने हेतु। फिर श्रीमान जी लिख के पूरा कंप्लीट करोगे उसको कि श्रीमान जी महोदय, है ना, मैं कक्षा इसका छात्र हूँ, ये शिकायत करने वाला हूँ, तो कम्प्लीटली वहाँ अपना बताओगे। उसके बाद लिखोगे धन्यवाद, क्या लिखोगे? धन्यवाद, है ना। उसके बाद लिखोगे आपका आज्ञाकारी शिष्य या आपका आभारी, अपना अपना नाम, ठीक है। अब आते हैं अनौपचारिक पत्र। अनौपचारिक पत्र में इनफॉर्मल लेटर में शामिल किया गया है, जैसे हमारे भाई बहन, माँ, प्रियजन, है ना, जो भी होते हैं, इन सबको बधाई पत्र देने, सहायता देने, शोक पत्र देने, सुखद पत्र देने, पैसे मांगने, माँ माँ जी का हाल पूछने, गर्मी की छुट्टियाँ बिताने, इन सब के लिए जो लेटर लिखा जाता है उसको बोलते हैं अनौपचारिक पत्र। इसका प्रारूप क्या है देखिए, सबसे ऊपर पता आएगा बिल्कुल औपचारिक की तरह, फिर दिनांक आएगी बिल्कुल उसकी तरह, लेकिन है ना उसके बाद जो है वो सब स्किप कर दिया है विषय वगैरह, सीधा प्रिय मित्र, प्रिय भाई, प्रिय बहन, प्रिय बेटा, प्रिय पुत्री या कुछ भी, ये बहुत प्यार है आपके लिए। और पत्र का प्रारंभ होगा, है ना, कि मैं यहाँ काफ़ी अच्छा हूँ और आशा करता हूँ कि आप भी वहाँ अच्छे होंगे, आपके एग्ज़ाम्स अच्छे से जा रहे हैं, गर्मी की छुट्टियाँ अच्छे से बिता रहे हो, सब कुछ आप हिंदी में लिखोगे जैसे आपने इंग्लिश में लिखा है। और लास्ट में आके आप लिख दोगे नीचे आपके कि तुम्हारा मित्र, तुम्हारा भाई, तुम्हारी बहन, पिता, माता, कुछ भी जो आप लिख रहे हो, है ना, जो पत्र लिख रहे हैं उसका नाम।